नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ PuranjayJyotish की तरफ से आप सभी को तहे दिल से स्वागत करता हूं। हम में से ज्यादातर लोग जानते हैं कि हमारी जिंदगी पे जितना सारा परेशानियां होता है उसमें से ज्यादातर परेशानियां राहु के हमारे जन्म कुंडली पे अशुभ अवस्थान के कारण होता है। इसीलिए राहु के इस अशुभ फल से कैसे हम खुद को और खुद के परिवार को बचा पाएंगे, इसके बारे में आज हम जानेंगे। चलिए जानते हैं। राहु के आराध्या देवी है दश महाविद्या के एक विद्या देवी छिन्नमस्ता। किसी किसी के अनुसार राहु के आराध्या देवी है देवी सरस्वती। इसीलिए अगर हम देवी छिन्नमस्ता या देवी सरस्वती का संपूर्ण निष्ठा और भक्ति से पूजा करें तब हमारी जिंदगी से राहु के प्रभाव घट सकते हैं। अगर संभव हो तो किसी भी डोम यानी कि चंडाल को पेट भर के खाना प्रदान कीजिए, नहीं तो किसी भी मेथर को सरसों का तेल, तिल तेल और मसूर के दाल प्रदान करें। अगर देवी छिन्नमस्ता या देवी सरस्वती के मंदिर पे नारियल को तोड़कर पूजा प्रदान किया जाए और पूजा के बाद उस प्रसाद को ग्रहण किया जाए तब भी राहु के अशुभ प्रभाव से मुक्ति मिल सकता है। नहीं तो कोई खाकी धागे के साथ ओम और स्वास्तिक चिन्ह का एक साथ शरीर पे धारण करे किसी भी शुभ शनिवार को शुभ समय पर। ये करने से आपके जिंदगी में जो राहु का अशुभ प्रभाव है ये घट जाएगा। लेकिन ये सब करने से पहले आप खुद के जन्म कुंडली को सटीक विचार करके उसके बाद ही ये सब उपाचार करें, वरना ये उपाचार के लिए आपको अशुभ फल प्राप्त जरूर होगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को आपके अपनों में जरूर शेयर करना, ताकि आपके अपनों भी इस विषय को जान पाए और इसको अपनी जिंदगी में प्रयोग करके अपनी जिंदगी को बेहतर बना पाए। और अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल ऑप्शन को जरूर प्रेस करें, ताकि इस चैनल का कोई भी अपडेट सबसे पहले आप पा सके और उसको अपने जिंदगी में प्रयोग करके अपनी जिंदगी को बेहतर बना सके। और अगर आपके जिंदगी में कोई भी समस्या है तब आप जितना जल्दी हो सके हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं। भारतीय ज्योतिष के बारे में अगर आप में कोई भी प्रश्न है तब आप हमें कमेंट कर सकते हैं। PuranjayJyotish और PuranjayJyotish के सफलता के बारे में विस्तार से जानने के लिए आप PuranjayJyotish के वेबसाइट पे लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों, आज यही तक, फिर मिलेंगे हमारे अगले वीडियो पे भारतीय ज्योतिष के और एक चौंकाने वाली वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी खुश रहना, अपने परिवार वालों को भी खुश रखना। नमस्कार।